Hello everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल 2022 की आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और यह साल जो है आपके घरों में सुख, समृद्धि और हर चीज़ में वृद्धि करे। तो आशा करती हूँ कि आ, सब कोई न्यू ईयर सेलिब्रेट अपने अपने तरीक़ों से अपने अपने घरों में किया होगा। आ, मैंने भी कुछ ज़्यादा नहीं किया बस आ, आ, हम लोग घर में बनाए खाए तो उसी की एक रेसिपी अभी आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और जो हमारे बीच नहीं है जो आ, हमारे लिए शहीद हो गए हैं जो भी जवान इस साल 2021 में तो उनके परिवारों को लिए भी एक बार हम हैप्पी न्यू ईयर तो बोल सकते हैं। उनके परिवार के लिए भी एक शुभकामना का संदेश अपने मन में तो कर ही सकते हैं। क्योंकि उनका जो घर चलाने वाला था वो तो इस दुनिया में नहीं है, बट हम लोग जो है एक अच्छा संदेश अपने मन में दे ही सकते हैं और उनके लिए भी प्रार्थनाएँ कर सकते हैं। क्योंकि उन्हीं की वजह से हम लोग अपने घरों में सुरक्षित हैं, अपने परिवार के साथ, अपने फैमिली के साथ अच्छे से रह रहे हैं। तो उनके लिए भी ज़रूर आप लोग इस उनके लिए भी ज़रूर प्रार्थना करिए कि उनका भी परिवार अच्छे से रहे। तो तो जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं और देखते हैं।
यहाँ पे मैंने कढ़ाई रखा है और उसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाला है और कड़ी पत्ता और थोड़े से मस्टर्ड सीड और फिर एक प्याज के टुकड़ा डाला है कट करके और इसमें थोड़ी सी हल्दी और नमक। तो इसको अच्छे से मिक्स करके चलाना है और जब तक कि जो है प्याज जो है वो सॉफ्ट ना हो जाए या थोड़ा सा आधे से अधिक जो है वो प्याज कुक हो जाए। उसके बाद ही मैंने आप साइड में देख सकते हैं कि आलू मैंने बॉयल पहले कर लिया है इसमें और थोड़ी सी धनिया पत्ती डाला है और इसमें इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। क्योंकि जब ये अच्छी तरह से भुना जाता है तभी जो है वो सैंडविच का जो है वो टेस्ट आता है। तो अच्छी तरह से इसको भुनना है मीडियम आंच पे आँच करके और जो ताकि एक दूसरे में जो है वो जो भी उसमें मैंने मसाले डाले हैं, आप चाहे थोड़ा सा मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं तो वो ऑब्जर्व हो जाए। और तब तक भूनना है जब तक जो आलू का है वो कच्चापन अच्छी तरह से निकल ना जाए और बहुत अच्छा लगता है। और इस तरह से अगर आप सैंडविच बनाते हैं तो।
क्योंकि आज न्यू ईयर था तो थोड़ा सा मॉर्निंग का जो है आ, आ, मैं हम मैंने नाश्ता में बनाया था। तो मैंने सोचा कि इसका जो वीडियो है आप लोगों के लिए मैं ज़रूर शेयर करूँ, जो भी मेरी वाइटी फैमिली है। तो यहाँ पे अच्छे से आ, मैंने इसको भून दिया है जैसा आप देख रहे हैं। और उसके बाद एक मैंने ब्रेड लिया है और ब्रेड पे जो भी ये आलू है इस पे मैंने चारों तरफ से फैला लिया है और इस तरह से, और उसके ऊपर फिर एक और ब्रेड लगा दिया। आप चाहें तो इस आलू के ऊपर एक चीज़ आती है, चीज़ स्लाइस, आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने नहीं किया है क्योंकि मेरे पास नहीं थे। और और ऊपर से जो भी है आप चाहें घी लगाएं या बटर लगाएं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो तो वो लगा सकते हैं। तो इस तरह से। और मैंने माइक्रोवेव जो है अब वो ग्रिल मोड पे आ, दो मिनट के लिए फ्री हीट कर लिया है। अब इसको मैं ये माइक्रोवेव में आ, मैं इसको माइक्रोवेव करूँगी और ये जो है दो मिनट के लिए इस पर मैं टाइमर जो है सेट करूँगी। और बहुत अच्छा इसे माइक्रोवेव में बनता है। और जब से मैंने माइक्रोवेव लिया है काफ़ी मुझे आसान हो गया है कोई भी चीज़ गर्म करना, कोई भी चीज़ करना। तो देखिए दो मिनट मैंने सेट किया है और ये ऑन हो गया है। और इस तरह से अब मैं दिखा रही हूँ, दो मिनट हो गए हैं और काफ़ी अच्छा कलर निकल के आया है। और देख सकते हैं आप।
पुश करिएगा, पुश करिएगा।
तो ये देखिए ये बन गए हैं, दो मैंने बनाए हैं। और तो इसको मैं कट करूँगी। तो बहुत अच्छे से ये जो है बन जाता है। माइक्रोवेव में बनाइए या अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप तो अपने गैस पे भी, तावा में भी, जो तवा पे जिस पे आप रोटी बनाते हैं उसमें भी आप इसको सेक सकते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से हुआ है। और उसके बाद जो भी आपके पास चटनी अवेलेबल हो, टमाटो सॉस या ग्रीन चिली, एवरीथिंग कुछ भी, तो आप उससे इसको सर्व कर सकती हैं। तो आई थिंक आपको ये रेसिपी काफ़ी पसंद आया होगा।
ये जो रेसिपी है बहुत जल्दी बनने वाला है और जल्दी से हम बना सकते हैं और अपने परिवार को बना के खिला सकते हैं। तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जैसा आपने देखा भी होगा। और तो चलिए अपने फैमिली में बनाइए और एंजॉय करिए। और मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ और तब तक के लिए bye bye and take care, love you all.